Hi everyone, very good morning to all of you and you are most welcome. Welcome to selection target. सभी लोग लाइव आ जाइए प्लीज़ सेशन को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि जो आज के कॉन्सेप्ट होने वाले हैं वो गोल्डन से भी ज़्यादा है, वो डायमंड कॉन्सेप्ट है, यूँ समझ लीजिए। भले ही मैं थंबनेल में ज़्यादा मेहनत नहीं कर पाता, मुझे इतनी नॉलेज भी नहीं है उसके बारे में, लेकिन आपका जो सबसे बड़ा कन्फ्यूज़न है, क्योंकि मैं वर्ब का आज कॉन्सेप्ट बताने वाला हूँ, जो वर्ब में कन्फ्यूज़न होता है, तो it's really going to be very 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 important topic. So आप लोग ज़रूर इसको वॉच कीजिएगा, चलिए, और शेयर भी कीजिएगा ताकि सभी इसका फ़ायदा लें। तो चलिए, जाशमीन, देवेंद्र प्रताप, सुमित त्यागी यानी रूमन, आरवी, कान्हा, भुवल, मानसी, आकांक्षा, विकास, विशाखा, रूबी, शालिनी, रश्मि, कंचन, साक्षी, रविकांत, रमा, प्रमोद देव और अंकिता, नाइमा, समर सिंह। चलिए, बिल्कुल मैं ठीक हूँ, रविंद्र नौनिहाल, बाकी सभी का स्वागत है आरवी। चलिए तो क्लास को स्टार्ट करेंगे जो कि आज होने वाला है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, और वो है आ, पता है क्या, has had, have had और HAD HAD का यूज़। आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं इस चीज़ को लेकर के, कई बार मुझसे कहा भी गया, बट मैं टाइम नहीं दे पाया इसमें। लेकिन आज मैं आपके काफ़ी ज़्यादा इसमें जितने भी डाउट्स होते हैं, कॉन्सेप्ट होते हैं, वो क्लियर करने की पूरी कोशिश करूँगा, ठीक है। चलिए, Nidhi Shukla, God bless you, Meena, Kanchan, Saroj, Ravindra, Ankita, Bharti Shakya, ठीक है। तो सभी लोग ज़रा थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा, हाँ काफ़ी बच्चे जुड़े आए तो फिर पढ़ाने में भी मज़ा आए। बढ़िया कॉन्सेप्ट है, मज़ा आने वाला है। देखिए एक चीज़ समझते हैं, तो इससे पहले हाँ मेरा बर्थडे विश मी अंकिता करें। चलिए अंकिता राज, आपको जन्मदिन की बहुत सारी शुभकामनाएं, खूब तरक्की कीजिए जीवन में, खूब आगे बढ़िए, सबका नाम रोशन कीजिए, हमारा नाम रोशन कीजिए। <laughs> बिल्कुल बिल्कुल हिमानी सिंह, thank you. देखिए पॉइंट शुरू करें, पॉइंट शुरू करते हैं, ठीक है। चलिए, हाँ मैं ठीक हूँ, शुरू करें बेटा, क्योंकि अभी तक आपके गुड मॉर्निंग ही नहीं रुक रहे हैं। <laughs> और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखिए सबसे पहले एक काम करते हैं, हैज़ HAVE HAD जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, हैज़ हैड, HAVE HAD और HAD HAD, इसका कॉन्सेप्ट समझने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप पहले बेसिक कॉन्सेप्ट को समझें, बेसिक पॉइंट समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। जैसे कि मैंने आपसे कहा कि बेटा वर्ब जो होती है ना, वर्ब किसी भी सेंटेंस में जो वर्ब के दो रोल होते हैं, एक होता है कि वो हेल्पिंग वर्ब के रूप में काम करती है, एक होता है मेन वर्ब के रूप में काम करती है, ठीक है। चलिए ये बात समझ में आ गई। तो मैंने कहा कि वर्ब जो होती है वो एक हेल्पिंग वर्ब के रूप में काम करती है और एक मेन वर्ब के रूप में काम करती है।
हम कब पहचानेंगे कि कौन सी वर्ब हेल्पिंग वर्ब है और कौन सी वर्ब मेन वर्ब है, हम ये बात कैसे पहचानेंगे? जब आप ये पहचानेंगे तभी आप ये वाले कॉन्सेप्ट को आसानी से समझ पाएंगे। तो हमेशा याद रखिए, जब भी किसी सेंटेंस में दो वर्ब दी रहती हैं, कितनी दो वर्ब दी रहती हैं, तो उसमें से जो पहली वाली वर्ब होती है, पहली वाली जो होती है और जो बाद वाली होती है, तो जो पहली होती है वो हेल्पिंग वर्ब होती है और बाद वाली हमेशा मेन वर्ब होती है, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए राज वीआईपी, क्लास जो होती है वो कितनी भी जल्दी करिए, कभी ना कभी ऐन मौके में ऐसी बात फंसती है, क्लास दो चार मिनट लेट होना ही तय है। कभी टेक्निकल चीज़ें नहीं काम करती, कभी एकदम से यूट्यूब ही बफरिंग लेता है, तो बताइए क्या करें, है ना। ये टाइम से आना आपकी जिम्मेदारी है, मेरे बाद में आप क्यों आते हैं, आप जल्दी आइए सब लोग। आप वेट करेंगे दो मिनट तो कोई घाटा है क्या? या आपके पास टाइम नहीं तो फिर बाद में देखा कीजिए जो भी हैं, लेकिन अभी मुझे पढ़ाने दीजिए, कोई डिस्टर्बेंस क्रिएट नहीं कीजिएगा, बिल्कुल ठीक है। सभी लोग की मैं कह रहा हूँ आराम से पढ़िए, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मैं लेकर के आया हूँ आज। अब मैंने जैसे कहा कि he is eating the food, ये मैंने बात लिख दी। अब यहाँ पर है दो वर्ब, क्या है, दो वर्ब है, ठीक है, दो वर्ब है, जिसमें से जो पहली वर्ब, एक वर्ब ये है आपकी, एक वर्ब ये है। तो एक चीज कंफर्म है कि जो पहली वर्ब होगी वो हेल्पिंग वर्ब होगी, जो दूसरी वर्ब होगी वो आपकी मेन वर्ब होगी। लेकिन यदि सेंटेंस में सिर्फ एक ही वर्ब आ रही है तो ये 200% सच है कि वो मेन वर्ब ही होगी। जैसे मैंने कहा आई एट अ मैंगो, तो यहाँ पर एट क्या है, सिर्फ एक ही वर्ब है, क्योंकि आई क्या है, प्रोनाउन है यानी सब्जेक्ट है, अ मैंगो क्या है आपका ऑब्जेक्ट है यानी कि नाउन है, तो एट एक ही वर्ब है, तो ये क्या है, मेन वर्ब है। तो आपने पहली बात तो ये समझना बहुत जरूरी, ये छोटी चीज़ है, मुझे पता है आप लोगों को, बहुत लोगों को पता होगा, लेकिन फिर भी ये बहुत ज़रूरी है जानना। दूसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये समझते हैं क्या होने वाला है, दूसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट वो ये समझते हैं कि अब मैं कहने वाला हूं कि जैसे मैंने कहा कि कुछ फॉर्म्स मैंने आपको बताया कि डू की फॉर्म्स क्या होती है, बी की फॉर्म्स क्या होती हैं और हैव की फॉर्म्स क्या होती हैं, ये तीनों की फॉर्म्स को जानना भी ज़रूरी है, तब आप जाकर के हैव के कॉन्सेप्ट को समझ पाएंगे, ठीक है। डू की फॉर्म ये है कि मैंने कहा डू होता है, सेकेंड फॉर्म डिड होती है, थर्ड फॉर्म डन होता है, फोर्थ फॉर्म क्या होती है, डूइंग होती है, और फिफ्थ फॉर्म आपका डज होता है। ये first form, second form, third form, fourth form और ये फिफ्थ फॉर्म होती है। बहुत बच्चे तो आज भी ये नहीं जान पाते कि एस या ई एस की फॉर्म जिसको सबलियंट सफिक्स बोलते हैं वो फॉर्म वर्ब की फिफ्थ फॉर्म होती है।
और बी की फॉर्म में मैंने आपको बताया था कि बी की फॉर्म में क्या होता है कि सबसे पहले जो होती है वो आपकी प्लूरल फॉर्म होती है, तो यहाँ पर क्या होगी, आर होगी, आर या बी। और सेकेंड फॉर्म में होती है, इसमें इज होती है, सॉरी वॉज होती है या फिर वर होती है। और इसमें क्या आएगा जानते हैं, बीन आएगा, इसमें बीइंग आएगा और इसमें आएगा इज आएगा और साथ में एम आएगा। बात समझ में आ गई? क्योंकि इज और एम सिंगुलर होती है और आर क्या होती है, ये प्लूरल होती है, और वॉज वर आपकी सेकेंड फॉर्म होती है, बीन आपकी थर्ड फॉर्म होती है। बीन को लेकर के आप बहुत कंफ्यूज होते हैं, यही कंफ्यूजन भी दूर होना है आज। और बीइंग आपकी वर्ब की फोर्थ फॉर्म होती, आईएनजी फॉर्म होती है। और बात करते हैं अब हैव की फॉर्म की। हैव की फॉर्म क्या होती है, तो हैव, हैव हो गया वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, सेकेंड फॉर्म हो गया हैड, थर्ड फॉर्म हो गया हैड, और फोर्थ फॉर्म हो गया हैविंग, और फिफ्थ फॉर्म हो गया हैज। ठीक है, तो मैं यहाँ पर डू या बी की फॉर्म को बताने नहीं जा रहा हूँ, मैं आज बताने जा रहा हूँ हैव की फॉर्म का यूज कैसे करते हैं। जैसे कि डबल डबल हैव की फॉर्म आती है तो हैव के फॉर्म के यूजेस क्या होते हैं वो बात मैं आपको समझाने वाला हूँ। अब देखिए पॉइंट समझते हैं। मैंने कहा कि जो हैव होता है, जो हैव होता है वो दो तरह से काम करता है। एक काम करता है हेल्पिंग वर्ब के रूप में और एक काम करता है आपका मेन वर्ब के रूप में। जब वो हेल्पिंग वर्ब होता है तो अपने साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म लेकर के आता है, और जो मेन वर्ब होता है वो तो फिर टेंस के अकॉर्डिंग लेकर के आता ही है, यानी सेकंड फॉर्म भी लेके आएगा, थर्ड फॉर्म भी लेके आएगा, है ना, हेल्पिंग के साथ में। नहीं तो केवल सेकंड फॉर्म तो लेकर के आएगा ही, या फिर फर्स्ट फॉर्म तो लेकर के आना ही है, या फिर फिफ्थ फॉर्म लेकर के आना ही है। मतलब कि फिर हम केवल हैड भी लगा सकते हैं और केवल हैज भी लगा सकते हैं, ठीक है, लेकिन हैव भी लगा सकते हैं। अब बात आती है कि ये हमें करना कब है, ये चीज़ हमें करनी कब है। तो देखिए, जैसे मैंने पहले आपको हेल्पिंग वर्ब के बारे में बताऊं तो मैंने कहा I have learned my lesson, ठीक है। तो देखिए हैव यहाँ पर क्या है, हेल्पिंग वर्ब है, और इसके साथ में वर्ब की ये थर्ड फॉर्म आई है, ठीक है। जितने भी स्टूडेंट यहाँ वहाँ कोचिंग की बातें कर रहे हैं वो चुप हो जाएं, बिल्कुल शांति से बैठ के पढ़ लें। पढ़ाई के टाइम पर यहाँ वहाँ की बातें करते हैं, फिर बाद में डिस्टर्ब करते हैं, सर समझ में नहीं आया। तो दो तीन बच्चे मैं देख रहा हूँ, नीरज, विदित और एक और, अपने ये सारी बातें बंद करके पढ़ाई पे ध्यान दे लीजिए बेटा, बहुत ज़रूरी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये, ठीक है। अब मैंने ये बात कही आपसे, अब मैं बात करता हूँ मेन वर्ब में। जब भी हैव मेन वर्ब में काम करेगा आपको तीन पॉइंट याद रखना है कि हैव बिहेव करेगा, यानी कि वो पोजेशन बता रहा है, यदि हैव मेन वर्ब की फॉर्म में तो बताएगा पोजेशन बताएगा, यानी कि अधिकार बताएगा, और या फिर रिलेशनशिप, क्या करेगा, रिलेशनशिप यानी कि रिश्ते को बताएगा। और थर्ड में क्या करेंगे आप, ईट, ड्रिंक या फिर स्पेंड टाइम, यानी समय बिताने की बात वो करता है। ये बात दिमाग में बैठिएगा, बैठा लीजिए। जब हैव मेन वर्ब के रूप में होगा तो पोजेशन अधिकार की बात करेगा, या फिर रिलेशनशिप की बात करेगा, या फिर खाने पीने और समय बिताने की बात करेगा। अब एक एक एग्जाम्पल से सबको समझने का प्रयास कीजिएगा। मैंने कहा कि पोजेशन की बात की तो मैंने कहा आई हैव अ हाउस, यानी कि मेरे पास एक घर है। तो घर पर किसका अधिकार है, मेरा अधिकार है, ठीक है। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि मैंने लिखा ऑन, ऑन लिखा, ऑन मतलब मैंने आई ऑन ए हाउस, मतलब कि ऑन का मतलब ये होता है अधिकार, यानी कि मेरा एक घर है। जैसे मैं कह दूं ही ऑन्स अ हाउस, यानी कि उसके पास एक घर है। तो घर पर किसका अधिकार है, ही का। तो ये क्या है, मेन वर्ब है। लेकिन बात यही है कि जब बात पोजीशन की आती है तो आप वहां पर हैव भी यूज कर सकते हैं। हैव क्या कर रहा है, घर पर अधिकार बता रहा है, किसका, आई का। मैंने कहा I have a car, I have a bike, I have a, कुछ भी बना सकते हैं आप। अब बात आती है रिलेशनशिप की, तो मैं कह दूं कि आई हैव फ्यू फ्रेंड्स, ठीक है, या मैं कह दूं I have a few friends, ठीक है, कि मेरे पास कुछ दोस्त हैं, मेरे पास कुछ दोस्त हैं। तो दोस्तों पर, दोस्तों से क्या मेरा रिलेशन है, दोस्तों से क्या मेरा रिलेशन है, मेरा संबंध है। तो ये हैव क्या कर रहा है, संबंध बता रहा है दोस्तों का और मेरे साथ। मैं कह दूं कि I have a beautiful family, तो फैमिली का मेरे साथ में रिलेशन दिखा रहा है, हैव क्या रिलेशन दिखा रहा है। और यदि मैं कह दूं कि आई हैव ब्रेकफास्ट, मैंने कहा आई हैव ब्रेकफास्ट, ठीक है, मैंने कहा आई हैव ब्रेकफास्ट डेली, तो यहां पर हैव का सेंस क्या है मालूम है? यहां पर हैव का सेंस है ईट, यानी कि मैं डेली ब्रेकफास्ट खाता हूं, आई ईट ब्रेकफास्ट डेली, क्योंकि यहां पर हैव क्या है, मेन वर्ब है, हैव क्या है, मेन वर्ब है, और ईट मतलब खाना हो गया, तो यहां पर खाने का सेंस है। मैंने कहा I have warm water daily, अब यहां पर कह रहा है कि वार्म, अब पानी को तो आप खाएंगे नहीं, पानी को तो आप पिएंगे। तो जब आप पानी को पिएंगे तो यहां पर हैव का मतलब ये हुआ कि I drink warm water daily. बात समझ में आ गई, I drink warm water daily. अब मैं कह दूं कि आई हैव, ठीक है, मैंने कहा I have memorable time, ठीक है, दीज डेज कर दीजिए, मैंने लिख दिया। इसका मतलब है कि I spend, क्या हो गया, आई स्पेंड मेमोरेबल टाइम, यानी कि मैं यादगार समय इन दिनों गुजारता हूं। तो स्पेंड क्या हो गया, यहां पर हैव का सेंस क्या है, स्पेंड का सेंस है, यानी कि वर्ब एक ही है लेकिन प्रयोग देखिए कितने अलग अलग हैं, वर्ब के कितने अलग अलग प्रयोग हैं। तो ये चीज आपको पहले जानना बहुत जरूरी था, तभी आप उनके यूजेस को समझ पाएंगे। ठीक है, बिल्कुल देवास्मिता, बात समझ में आ गई, क्लियर हो गई। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जो हैव है वो कितनी तरह से यूज होता है। अब मैं कुछ एग्जाम्पल्स और आपको देता हूं। जैसे मैंने आपसे कह दूं, मैंने कहा कि ही हैज, और फिर मैंने कहा हैव, मान लीजिए मैंने कहा हैव हिज ब्रेकफास्ट। बताइए ये सेंटेंस राइट है कि रॉन्ग है, बताएं। चलिए, है ना, बच्चे बहुत कम है, क्योंकि बच्चे क्या होते हैं, बच्चे पता है बच्चों की एक आदत और भी होती है कि गोल्डन कॉन्सेप्ट है वही रोज रोज के होंगे। क्योंकि मैंने थंबनेल में मैं ये नहीं लिखता ना बड़ा बड़ा कि अरे आज वर्ब के कॉन्सेप्ट बताने वाला हूँ, है ना, और बाद में फिर देखते हैं तो फिर बाद में लगता है कि हाँ लाइव अटेंड करना चाहिए था। तो चलिए आप बताइए सेंटेंस सही है कि गलत है, ये बताइए। चलिए ठीक है, बिल्कुल इसका आंसर दीजिए कि ये सही है कि गलत। अगर गलत है तो सही कीजिए, सही है तो कोई बात नहीं। चलिए good morning Priya Singh. Wrong है, बहुत लोग राइट भी बोल रहे हैं, सर कह रहे हैं सर राइट होगा। देखिए बात को समझते हैं, ये लिखा हुआ कि ही हैज हैव, यानी कि यहां पर आप देखिए हैव लिखा है और ब्रेकफास्ट की बात हो रही है, तो एक चीज कंफर्म है कि ये खाने की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है? खाने की बात कर रहा है। यानी कि यहां पर लिखा होना चाहिए ईट, हैव क्या बेटा, तो मैंने कहा हैव वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है, तो इसका मतलब है कि ईट हम लिख रहे हैं, तो यहाँ पर हैव का सेंस हम ईट लिख रहे हैं, तो क्या ये सेंटेंस सही है? गलत है, क्योंकि आपको पता है कि हैज के साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, तो आपको यहाँ पर ईटन करना चाहिए था, और ईटन का मतलब हुआ कि आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म यानी कि हैड लिखना चाहिए था, यानी कि हैव की फॉर्म हैड लिखनी चाहिए थी। ठीक है, तो ये हो गया he has had his breakfast. तो ये बात आपने समझी कि he has had his breakfast, तो आपने देखा कि यहाँ पर हैड का सेंस देगा।
बात समझ में आ गई, क्लियर हो गई बात। ऐसे एग्जाम में पूछता है, बहुत लोग जो सही बोल रहे थे अब वो समझ गए होंगे कि कहाँ दिमाग लगाना है। अभी मैं एक और बोलता हूँ कि मैंने कहा कि ही हैड, फिर मैंने लिखा हैव आ स्ट्रेंज एक्सपीरियंस यस्टरडे। बताइए ये सेंटेंस सही है कि गलत? बताइए, चलिए ये सेंटेंस गलत है या सही बताएं। कोई बात नहीं शालिनी, ठीक है, आप अपनी तबीयत का ख्याल रखिए। चलिए आंसर दीजिए क्या है। हाँ बिल्कुल मैजमिन, चलिए जिनका सही अच्छी बात है, चलिए कोई बात नहीं, जिसने भी बताया अच्छी बात है। अब इसका आंसर दीजिए, वाही वाही के चक्कर में मत पड़िए, इसका आंसर दीजिए क्या होगा बताएं, है ना। तो देखिए बच्चे कह रहे हैं सर हैड होगा। अब यहाँ पर आपने सिंपली समझा, अब देखिए सीख लिया तो आसानी लगने लगी। आपने कहा ही HAD HAD, तो क्योंकि हैड के साथ में हैव नहीं आता, क्योंकि हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म होता है, तो आपको यहाँ पर हैव की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करना चाहिए जो कि हैड होता है। कहा ना मैंने, हैव वर्ब की first form, had second form, had आपकी थर्ड फॉर्म और हैविंग आपकी फोर्थ फॉर्म। ठीक है, बात समझ में आ गई। चलिए तो इन बातों को आपको ध्यान रखना चाहिए। अच्छा एक चीज और बताइए, मैंने कहा ही जस्ट, ठीक है, मैंने कहा ही जस्ट हैड हर लंच, क्या ये सेंटेंस सही है बताइए। चलिए देखना है ना कितनी वर्ब की नॉलेज है, है ना। क्लासेस को अंडर एस्टिमेट करना बहुत आसान है, लेकिन पढ़ना बहुत मुश्किल चीज़ है, और अगर सब पढ़े तो सब नहीं नौकरी पा जाएंगे, ये भी तो होता है, है ना। तो जब पढ़ेगा इंडिया तभी तो आगे बढ़ेगा इंडिया। बताइए इसका आंसर क्या होगा। He just had her lunch, has have had के बाद हैड ही आएगा, बिल्कुल बिल्कुल सरोज, ठीक है ठीक है। इसमें सही क्या होगा, सही बताइए, जो सही बताए ना वो मैं मानूं कि आपको आ, टेंस बहुत अच्छे आते हैं। इसका क्या होगा बताइए। अब कह रहे हैं सर रॉन्ग है, हैव होगा, हैव होगा, ही जस्ट हैव हर लंच, अच्छा हैज होगा, अब कहा ना कह रहे हैं। बात को समझिए, जस्ट लिखा हुआ जस्ट, और मैंने पढ़ाया कि जस्ट हो या अप टिल नाउ हो या अप टू नाउ हो या यट हो, ठीक है, तो क्या करते हैं हम परफेक्ट में टेंस बनाते हैं। तो ये होगा ही जस्ट, अब परफेक्ट में बनाइए तो क्या बनाएंगे, हैड होगा, फिर एक हैड और होगा और होगा हर लंच होगा। यानी कि यहां पर हैड क्या है, वर्ब की थर्ड फॉर्म है जो कि ईटन का सेंस दे रहा है, और यहां पर हैड क्या होगा, परफेक्ट का सेंस दे रहा है, तो ये बन गया परफेक्ट। ठीक है, ये परफेक्ट बनता है, आप प्रेजेंट बनाइए, पास्ट बनाइए, अलग चीज़ है, परफेक्ट में बनाना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पर HAD HAD ईटन, तो मतलब यहाँ पर ईटन होगा। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ हैड लगाने में ही मजा है कि बस हैज के बाद में हैड, वो राइट सेंटेंस भी पूछेगा कि राइटली आपको पता है कि नहीं पता है। समझ में आ गई बात? चलिए अब याद रखिए, अब एक सिंपल सी बात मैं आपको और बता दूं कि हैज के बाद में हमेशा हैड ही आएगा और हैव के बाद में हमेशा हैड ही आएगा और हैड के बाद में हमेशा हैड ही आएगा। ये बात ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये तीनों क्या हैं, वर्ब की थर्ड फॉर्म है और इनके बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। ये एक बात में एक पॉइंट में समझ लीजिए, ठीक है, एक बार में एक पॉइंट में समझ लीजिए इसको। अब मैंने कहा she had dinner before I reached home. चलिए बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। अगर ये गलत है तो सही है तो कोई बात नहीं, ठीक है, बताइए। चलिए सर यस्टरडे लगाए तब भी हैड का यूज कर सकते हैं। यस्टरडे कहाँ लगाए? यस्टरडे लगाओगे, देखिए खाने के तो वर्ब की सेकेंड फॉर्म ना, मैंने कहा कि आई हैड लंच यस्टरडे, ठीक है, सही है। यहाँ पर, यहाँ पर ए टी ई एट का सेंस दे रहा तो हैड लगा सकते हैं, ठीक है, बात समझ में आ गई। चलिए अब चूंकि मैं सेंटेंस पूछ रहा हूं प्रेजेंट टाइम पर हैज हैव इसी, इसी रूल्स से, तो सारे बच्चे कंफर्म करके बता देंगे तुरंत तुरंत कि हाँ सर सही है। लेकिन जब एग्जाम में आता है ना तो दिमाग काम नहीं करता है। यहाँ पर आपको पता है दो एक्शन हो रहे हैं, एक बिफोर वाला तो यानी एक्शन पहले मैं घर, ठीक है, she had had dinner, तो पहले डिनर हो गया, ये एक्शन फर्स्ट है बेटा, और ये एक्शन सेकेंड है। तो जो एक्शन फर्स्ट होता है वो किस में बनता है, हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म में, यानी कि पास्ट परफेक्ट में, और जो एक्शन सेकेंड होता है वो बनता है पास्ट में, पास्ट इंडेफिनिट में। तो यहाँ पर सिर्फ हैड नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर हैड का मतलब है क्या, ईटन, या ए, ये कह रहा है कि ए टी ई एट का सेंस दे रहा है, ईटन नहीं दे रहा तो एट का दे रहा है। तो आपको यहाँ पर लगाना होगा she had had dinner, ठीक है, और बिफोर I reached home, बाकी एज इट इज कॉपी। ये इंप्रूवमेंट में भी पूछ सकता है, ग्रामेटिकल, अ, जो क्वेश्चन आते हैं कि ग्रामेटिकल इनकरेक्ट या करेक्ट वाले, ऐसे में ये क्वेश्चंस पूछता है, ठीक है। अब मैं एक क्वेश्चन और पूछता हूं आपसे, चलिए इसका आंसर दीजिएगा क्या होने वाला है, प्रैक्टिस भी तो करवा लूं। मैंने कहा कि before I met her personally I admit that I had have a, ठीक है, मैंने कहा, हालांकि मैंने ये तो लिखे हुए हैं आपके लिए सेंटेंस, देखिएगा मैंने लिखे हुए हैं। चलिए इसमें ये लिखा हुआ बताइए, याद आ गया ना मुझे, ये तो मैंने टाइप किया था आपके लिए। Before I met her personally I accept that I had have a wrong opinion about her. क्या होगा इसका आंसर बताइए। चलिए चलिए, राधे राधे निधि सिंह, पियाली, अनीता, प्रियांशी, महजबीन, पार्थ, अर्चना, कान्हा, आंसर दीजिए, है ना। पढ़ा वही रहा हूं जिसकी डिमांड रहती है आप लोगों की। इसका आंसर दीजिए क्या होगा बताइए। चलिए तो यहाँ पर भी सब लोग आंसर कर रहे हैं कि सर, सर यहाँ पर हैड के बाद में हैव नहीं आएगा बल्कि हैड आएगा। इसका मतलब है कि यहाँ पर रखने का सेंस है पोजेशन का, कि मैं उसके बारे में गलत ओपिनियन रखता था। तो यहाँ पर क्योंकि ये ओपिनियन रखना अब मिले हम बाद में और ओपिनियन हमने पहले रख लिया, तो ये वाला एक्शन पहले हुआ और ये एक्शन जब पहले हुआ तो ये बनेगा पास्ट परफेक्ट में और ये बनेगा पास्ट टेंस में, तो इसलिए ये पास्ट है तो यहाँ पर डेफिनेटली पास्ट परफेक्ट बनेगा, तो हैड प्लस हैड हो जाएगा, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। और सेंटेंस में देखिए, अब मैंने कहा ही हैज, अब वापस चलते हैं तो क्योंकि सेंटेंस में ये वाला भी तो बताना है, हैज और हैड वाला भी तो बताना है आपको। तो मैंने कहा ही, मान लीजिए मैंने कहा he has eaten the food, तो बेटा ईटन का मतलब क्या होता है कि आप यहाँ पर लगा सकते हैं हैड, क्योंकि हैड का मतलब खाना भी होता है, तो आपको लिख देना है कि he has had the food. मतलब कुल मिलाकर के कहने का सेंस ये है कि यदि सेंटेंस में has had ये भी दे दिया जाए कि he has had the food, it means कि ये कह रहा है कि he has eaten the food. तो यहाँ पर हैड का सेंस है ईटन, यानी ये दोनों सेंटेंस अपने आप में इक्वल सेंस देते हैं and both are grammatically correct, ठीक है। तो ये रूल मुझे नहीं मालूम था, वीना कह रही हैं। तो चलिए बढ़िया सीख लिया आपने ना, है ना, दुखी क्यों होना है, खुशी मनाइए, जश्न मनाइए कि आपने नया नियम सीखा, ठीक है। और पूछ सकता हूं मैं आपसे, चलिए एक क्वेश्चन और पूछना है मुझे आपसे, देखता हूं कितने बच्चे आंसर करते हैं। इसका आंसर दीजिए क्या होगा, ही मस्ट हैड लर्नड, ये स्पेलिंग में करेक्ट कर लीजिएगा, L E A R N T, learned all her chapters within time. चलिए बताइए क्या होगा इसमें।
चलिए क्या होगा इसका एग्जाम्पल बताइए। बिल्कुल अर्चना त्रिपाठी, हम्म, चलिए ठीक है। हाँ देखिए यहाँ पर मस्ट क्या है, आपको पता है कि मस्ट बेटा एक मॉडल वर्ब होती है। मस्ट के बाद में, मस्ट क्या एक मॉडल वर्ब है और मॉडल वर्ब के बाद में हमेशा क्या होता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, तो आपको हैव का प्रयोग करना चाहिए। He must have learned all her chapters within time, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो ये भी ध्यान रखना है कि मॉडल वर्ब के बाद में हमेशा हैव ही आएगा और कुछ भी नहीं आएगा, क्योंकि मॉडल वर्ब के बाद में मस्ट हैज नहीं हो सकता, कभी कभी भी मस्ट हैड नहीं हो सकता, हमेशा मस्ट हैव होगा या हमेशा शुड हैव होगा या हमेशा वुड हैव होगा। जितने भी मॉडल वर्ब मैंने आपको पढ़ाई हैं उनके बाद में हैव का ही यूज करना है, इनके बाद में कभी भी आपको हैज या हैड का प्रयोग नहीं करना है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन और पूछता हूं, इसका आंसर दीजिए क्या होगा, इसका आंसर दीजिए। ये बड़ा मजेदार क्वेश्चन है। She was with me up till now so don't rebuke her for coming late. चलिए बताइए क्या होगा, है ना। अगर आप मेरी क्लास डेली अटेंड करते हैं इट मीन्स कि आपने कुछ ना कुछ नया सीखा, क्योंकि मेरा मकसद सिखाना ही है, ठीक है। ढूंढ ढूंढ करके, हम्म सर कोई भी मॉडल्स हो साथ में हैव आएगा, बिल्कुल सनाया हैव ही आएगा, क्योंकि मॉडल वर्ब के बाद में जब बेटा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है तो हैव वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही होती है, तो जाहिर सी बात है कि हैव ही आएगा। सर लर्नड, लर्नड में डिफरेंस देखिए, जो लर्न ये लिखा रहता है ये अमेरिकन एसेंट है, पहली बात क्या है अमेरिकन एसेंट, इसलिए इसको यूज नहीं करना, ये वाला यूज कीजिए L E R N T, ये ब्रिटिश है और इसको लर्नेड भी पढ़ते हैं, इसका मतलब विद्वान भी होता है, तो ये वाला यूज नहीं करना होता, हमेशा ये वाला यूज कीजिए बेटा, ध्यान रखिए, ठीक है। चलिए तो इसमें कहना है शायद सी हैज होगा। अच्छा सबका गलत है, सारी विद्वता एक किनारे रह गई, सब लोग, मुझे पता है ना कि क्या होगा ना कि शी हैज शी, अच्छा ये बताइए हैज यहाँ पर लगा देंगे तो हैज का क्या सेंस निकलेगा, बताइए, कोई सेंस निकलेगा, मीनिंग निकलेगी?
तो एक बात समझिएगा मैं क्या कह रहा हूं, मैंने कहा शी, अब देखिए वॉज को हटाना है क्यों, क्योंकि अप टिल now लगा है, इट मीन्स कि आपको परफेक्ट में सेंटेंस बनाना है। क्या बनाना है, सेंटेंस को परफेक्ट में बनाना है। तो जब परफेक्ट में बनाना है तो आपको क्या करना है कि आपको लिखना होगा यहाँ पर हैज, क्योंकि यहाँ पर क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में डोंट लिखा है ना, तो प्रेजेंट में हैज लिखेंगे। अब जिसको हमने काट दिया है, जिसको हमने रॉन्ग किया है, ये क्या है, ये बी की फॉर्म है। क्या है, बी की फॉर्म है। और जब ये बी की फॉर्म है तो आपको यहाँ पर बीन लगाना पड़ेगा, यानी इसकी फॉर्म लगानी पड़ेगी बीन, और यहाँ पर हैज रहेगा ही रहेगा, या she has been with me up till now. यहाँ पर बीन का मतलब है होने का सेंस है, होना, समय बिताना वाला, ठीक है। यानी she has been with me, यानी कि वो अभी तक मेरे साथ में है। चलिए बात समझ में आ गई। पॉइंट याद रखिए, क्योंकि यहाँ पर वॉज क्या है, बी की फॉर्म है, और केवल हैज लगा देंगे तो सेंस क्या निकलेगा बताइए, कोई सेंस निकला है ना। तो जो जिसको आपने हटाया है उसको भी तो यूज करना है, उसको बिल्कुल किनारे नहीं करना है। तो वहां पर आपको बी की फॉर्म, क्योंकि बी की फॉर्म क्या होती है, was were is am are was were पढ़ाया मैंने, तो आपको लगाना भी क्या है, बीन लगाना पड़ेगा। क्यों, क्योंकि बी की फॉर्म की थर्ड फॉर्म बीन होती है, हैज के साथ लगेगी, ठीक है। ये सारी बात समझ में आ गई। तो ये बातों को ध्यान रखिएगा। सर बीन लिखना भूल गई, कोई बात नहीं, बीन लिखना भूल नहीं गई, बीन लिखा ही नहीं है, पता ही नहीं था बीन लिखना है, है ना। हाँ बात समझ में आ गई। तो ये सारे रूल्स जो मैंने आज आपको बताए, इनमें आपने सीखा क्या, इनमें आपने सीखा, मैं उसको एक शॉर्ट में बता दूं कि मैंने आपको कहा कि हैज़ के बाद में हमेशा हैड आएगा, हैव के और हैव के बाद में भी हमेशा हैड ही आएगा, और हैड के बाद में भी हमेशा हैड ही आएगा। एक तो आपने ये सीखा। दूसरी बात ये कि यदि कोई मॉडल वर्ब आ रही है तो मॉडल वर्ब के बाद में आपको हैव लिखना है, यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखना है, चाहे वो शुड है वो, चाहे वुड है वो, चाहे विल है वो, ये आपको ध्यान रखना है। वहां पर आपको हैव, वो एक अलग चीज़ है जो आप पहुंच जाते हैं टेंस में, फ्यूचर में पहुंच जाएंगे, वहां एक अलग चीज़ है ना, वो जब आप फ्यूचर परफेक्ट बनाएंगे तो वो अलग चीज़ है, ठीक है। हाँ अब पूरा टेंस तो मैं यहाँ नहीं पढ़ा सकता, मुझे थोड़ी सी क्लास लेनी थी, मैंने ले ली। दूसरी चीज़ ये है कि जब भी कहीं पर आप बी की फॉर्म को काटें, जैसे कि वॉज वर, इनको कहीं काटें या इज एम आर कहीं काटें, तो बी की फॉर्म आपको, बी की फॉर्म में आपको फिर बीन लगाना है, किसके साथ में, तभी तो हैज के साथ में बीन आता है, ठीक है। अब वो बात अलग है, एक बीन वो वाला होता है कि हैज बीन प्लस वर्ब की, वर्ब में आप लगाते हैं कि I N G लगा देते हैं कि ही हैज बीन लिविंग, फोर्थ फॉर्म आती है, वो अपनी जगह पर है, लेकिन आपने वॉज को काटा है ना, तो इसको काटा है तो ये क्या है, ये बी की फॉर्म है और आपको हैज लगाना है क्योंकि अप टिल now लगा था। देखिए एक पॉइंट बहुत ज़रूरी क्लियर करना, अभी आपको समझ में नहीं आया होगा, मुझे ऐसा लग रहा है। देखिए दो बातें समझिए इस वाले क्वेश्चन में, एक तो अप टिल now लगा है और मैंने कहा कि यट, ये आपको रूल याद करने पड़ेंगे, यट जस्ट ये सब अप टिल now ये कहीं सेंटेंस में दिए रहते हैं तो ये परफेक्ट में बनते हैं। और जब यहाँ पर डोंट लिखा है मतलब कि प्रेजेंट परफेक्ट की बात कर रहा है ये, तो प्रेजेंट परफेक्ट की बात कर रहा है तो प्रेजेंट परफेक्ट में आपको हैज लगाना पड़ेगा शी के साथ में। और जब ये वॉज दिया है तो इसको हटा के बाहर कर देंगे टोटली, तो क्या ये वॉज का रिप्लेसमेंट हैज है? नहीं, ये कोई वॉज यहाँ पर, ये कोई हेल्पिंग वर्ब, ये मेन वर्ब, देखिए बात समझिएगा, ये वॉज का रिप्लेसमेंट हैज नहीं है। हैज तुमको इसलिए लगाना पड़ा क्योंकि सेंटेंस परफेक्ट में है, और जब सेंटेंस परफेक्ट में है तो हमें क्या करना पड़ा, हमें वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करनी पड़ेगी। भाई वॉज क्या, वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, और वर्ब की सेकेंड फॉर्म क्यों आई है जबकि अप टिल now लिखा हुआ है, तो हमको पता है कि परफेक्ट में आना चाहिए, तो जब परफेक्ट में आना चाहिए तो ये वर्ब की सेकेंड फॉर्म क्यों लिखी जा रही है, नहीं लिखना चाहिए था। तो क्या लिखेंगे, तो हैज लिखेंगे क्योंकि परफेक्ट में है, और बीन लिखेंगे क्योंकि वॉज की थर्ड फॉर्म क्या होती है, बीन होती है। क्या बात समझ में आई? Saroj, too much confusing topic now clear so easily. चलिए बढ़िया है सर, हर रोज कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है आपकी क्लास में। हाँ कोशिश मेरी यही रहती है, लेकिन बच्चों पर डिपेंड करता है, फीडबैक मिलता है अच्छा लगता है, क्योंकि पहले दिन क्लास ली तो बच्चों ने देखा ढाई हज़ार बच्चे, फिर धीमे धीमे बच्चे कम हो जान गए, उनको लगने लगता है अरे वही, ये फिनोमिना दिमाग से निकाल दीजिए कि अगर एक ही टॉपिक golden concept, golden concept one two three चल रहा है तो बच्चे यहाँ जोश रहेगा, यहाँ लो, यहाँ लो, एकदम लो, ये जितने लास्ट में लो बचेंगे ये सब बाहर हैं एग्जाम से, ये डेड श्योर है, क्योंकि वो अपने हिसाब से पढ़ना चाहते हैं। ये बात श्योर, क्योंकि रीजन होता है ना कि जब तक एग्जाम, जब तक युद्ध ना जीत लिया जाए तब तक कि जोश कम होना ही नहीं चाहिए। पहली क्लास में भी वही जोश हो और वही क्लास, वही अंतिम क्लास में भी वही जोश हो, तो जान लीजिए सिलेक्शन पक्का है। सिलेक्शन पक्का है जिसका जोश शुरू में भी ज़्यादा है और अंतिम क्लास में भी ज़्यादा है, जो क्लास की स्टार्टिंग में भी है और क्लास के अंत में भी है, उसका सिलेक्शन डेड श्योर है, कोई नहीं रोक सकता। ये बात बिल्कुल सच है। हम लोग भी पढ़े हैं, हम लोगों ने भी पढ़ाई की है, हम लोग कभी इस तरह से काम नहीं करते, ठीक है। बाकी चलिए, बाकी जो, जो इत-, ऐसी ही क्लासेस को बहुत ही डीप और डिटेल में पढ़ना चाहते हैं उनके लिए एलटी का बैच बून साबित होगा, वरदान साबित होगा। सेवन पी एम टाइमिंग रहती है, उसमें कोई जल्दीबाजी नहीं करता मैं, आराम से इत्मीनान से पढ़ाता हूँ, कोई डिस्टर्बेंस नहीं होता, फुल डिसिप्लिन रहता है। बच्चे सारा डिटेल मिलेगा, प्रैक्टिस सेशंस मिलेंगे, वोकैब मिलेगी, डाउट सेशंस मिलेंगे। लाइव नहीं देख पाते तो रिकॉर्डेड देख सकते हैं आप। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक वैलिड है, एक साल है, और फीस कितनी, कोई केवल सेवन नाइन नाइन। और ये सेवन नाइन नाइन ऐसा नहीं कि एक साल की फीस है, जीवन भर का इन्वेस्टमेंट है। एक बार आपको फी पे करनी है, एक बार आपको पढ़ना है, उसके बाद ग्रामर पढ़ने की नौबत नहीं आएगी।
जो हमारे एलटी के स्टूडेंट हैं वो इस बात को जानते हैं कि उनको जो मिल रहा है वो आप पूरे यूट्यूब में दस हज़ार फूंक के आ जाइए, नहीं मिलेगा आपको, बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। ठीक है, मेरा मकसद सिर्फ पढ़ाना है, सिर्फ पढ़ाना है कि मैं चाहता हूँ कि मेरे जितने स्टूडेंट हैं आपको मुक्ति मिले गरीबी से, बेरोजगारी से, परेशानियों से, आपके भी सपने पूरे हों। नहीं पढ़ेंगे पछताएंगे। होता है क्या कि बच्चे फिर एक महीने बाद एडमिशन लेंगे, फिर बोलेंगे सर कितना छूट गया। और वो ऐसा नहीं कि वो जानते नहीं कि उनको एडमिशन मतलब कि उनको क्लास लेनी है कि नहीं लेनी, उनको पता है, लेकिन वो पता नहीं किस घड़ी का इंतजार करते हैं, किस मुहूर्त का इंतजार करते हैं, ये बात मुझे नहीं पता चलती। ठीक है, उम्मीद है कि आपने इन चीज़ों को पकड़ के सीख लिया होगा। ये रूल बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग बहुत कंफ्यूज होते थे, सो मेरा मुझे लगा कि इस रूल पर मुझे डिस्कस करना चाहिए। ठीक है, लेकिन शुरू में क्या है ना, बच्चे जब सिखाने लग जाते हैं गुरु को, ऐसा कर लीजिए वैसा कर लीजिए, तो बस वहीं पर लगता है कि हम पढ़ा रहे हैं कि वो हमें पढ़ा रहे हैं। तो थोड़ा सा पेशेंस रखना ज़रूरी है। हर एक चीज़ की एक गरिमा होती है। आप मुझसे उम्र में बड़े छोटे हो सकते हैं, है ना, अपना फीडबैक आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, लेकिन जब क्लास शुरू हो जाए तो पूरा फोकस क्लास में आ जाना चाहिए, ये बात ध्यान रखिएगा। मैजबिन के सर एलटी क्लास बहुत अच्छी चल रही है, सारे डाउट्स क्लियर हो रहे हैं, बहुत शानदार क्लास है एलटी की। बिल्कुल बिल्कुल बेटा, पढ़ने वालों के लिए तो क्लास अच्छी ही है, उसमें कोई शक नहीं है, कोई डाउट नहीं है। देवेंद्र, देखिए देवेंद्र भी हमारे कल ही एडमिशन लिए हैं और आज कह रहे हैं कि LT batch is amazing batch sir. आप उम्मीद नहीं कर सकते कि आपको उम्मीद से कितना ज़्यादा मिलता है वहाँ पर, है ना। बाकी चॉइस आपकी है, मैं तो कभी किसी को कहता नहीं, बहुत फोर्सफुली तो कहता नहीं कि नहीं लेना ही पड़ेगा <laughs> नहीं लेंगे तो क्या होगा, हैं, कुछ नहीं होगा। सर सर आपका स्टार्टिंग बैच कब से शुरू होगा? निधि शर्मा, अब देखिए बैच स्टार्ट हो चुका है निधि शर्मा, अभी एडजेक्टिव चल रहा है, नाउन प्रोनाउन हो चुका है, अब कोई बैच स्टार्ट नहीं होगा चार छः महीने तक, कोई बैच नहीं, क्योंकि मुझे पढ़ाना है चार छः महीने तक तो पढ़ाना ही है मुझे। ठीक है, मीना राय, चलिए शशि शर्मा सर जी बहुत अच्छी क्लास है आपकी, इसमें कोई डाउट नहीं है। ग्रामर के लिए सोचती थी कि कैसे पढ़ूं, क्योंकि लिटरेचर तो हम खुद समझते हैं, बट ग्रामर में जो रूल्स वो नहीं समझ आते, but thanks to you Shashi Sharma, thank you, है ना। पढ़ेंगे तो बेटा बहुत कुछ मिलेगा, नहीं पढ़ेंगे तो कोई टीचर, दुनिया का कोई टीचर आपके लिए कुछ नहीं कर सकता। अरे युद्ध में उतरेंगे नहीं तो कौन आपको युद्ध जिता ले। अर्जुन ने युद्ध में उतरा ही ना होता तो कृष्ण उसको क्या जिता लेते। सोचिए, अगर अर्जुन युद्ध में उतरा ही नहीं होते, उतरते ही नहीं युद्ध में लड़ने के लिए तैयार ही नहीं होते, कृष्ण क्या कर लेते। आप युद्ध में उतरिए, बाकी जिम्मेदारी मेरे हाथ में है कि मैं अपने में कोई कमी नहीं करूंगा पढ़ाने में।
सर स्टार्टिंग बैच शुरू हो गया है या कब होगा? निधि शर्मा से नया बैच स्टार्ट हो चुका है, उसकी आठ दस क्लासेस हो चुकी हैं, अभी स्टार्टिंग है, समय बर्बाद मत करिए, बाद में फिर पछताए होत का जब चिड़िया चुग गई खेत। <laughs> अपने अपने खेत में पर्दा डाल दीजिए, ठीक है। एलटी नहीं पढ़ा तो कुछ नहीं पढ़ा जीवन में, समीर कह रहे हैं। देखिए समीर भी एक बहुत ही सिंसियर स्टूडेंट है, है ना, और इन लोगों की बातें ऐसे नहीं है, ये सब बहुत मंझे हुए लोग हैं। <laughs> ठीक है, चलिए पढ़ना है तो ये नंबर याद रखिए, फीड कर लीजिए, नहीं पढ़ना है तब भी फीड कर लीजिए, लेकिन ये नंबर आपकी हर समस्या का हल है। तो इस नंबर को अपने मोबाइल में ऐसे संभाल के रखिए जैसे कि आप अपनी प्रेयसी का रखते हैं संभाल करके, ठीक है, बिल्कुल। राखी कुमारी करिए I am Eklavya, बहुत बढ़िया है, कोई बात नहीं, एकलव्य होना भी बुरी बात नहीं है। If you have the capacity then you should be Eklavya, है ना। चलिए तबस्सुम खान, thank you. चलिए ठीक है, कोई बात नहीं अरविंद कुमार, अब मैंने क्लास ले ली है तो अब हो गई सारी बातें भी, आपको थोड़ा सा मोटिवेट भी किया क्योंकि वो भी ज़रूरी है। थके हारे योद्धा नहीं बनना है, जोशीले योद्धा बनना है, तभी आपको सिलेक्शन मिलेगा, ठीक है। तो मिलते हैं कल आपसे, कल क्यों, दोपहर को साढ़े बारह बजे। <laughs> तब तक के लिए बाय, टेक केयर, नमस्कार एंड जय हिंद।